ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ जून 2021 में पड़ने वाले Pradosh vrat के बारे में। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष में आने वाला यह Pradosh vrat कौन सा है, कब से लेकर कब तक त्रयोदशी तिथि रहने वाली है, इसके साथ ही Pradosh काल का समय क्या रहेगा, Pradosh vrat के दिन किस तरह पूजा करनी चाहिए, इसके साथ ही मैं आपको सुनाऊंगी Pradosh vrat की कथा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में भोलेनाथ की जय जरूर लिखिएगा। भोलेनाथ को जो भी सच्चे मन से याद करता है, उनका नाम लेता है, भोलेनाथ उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं, उनकी सभी परेशानियां दूर करते हैं। आइए दोस्तों, जान लेते हैं पहले Pradosh vrat की तिथि और Pradosh काल के समय के बारे में। दोस्तों, ज्येष्ठ महीने के कृष्ण पक्ष में आने वाला यह Pradosh सोम प्रदोष व्रत है। 7 जून सोमवार के दिन Pradosh vrat है और त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है 7 जून की सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट से और यह तिथि समाप्त हो रही है 8 जून की सुबह ग्यारह बजकर चौबीस मिनट पर। Pradosh काल का समय रहेगा 7 जून सोमवार को शाम छह बजकर बाईस मिनट से रात सात बजकर बावन मिनट तक। Pradosh vrat की पूजा हमेशा Pradosh काल में ही संपन्न कर लेनी चाहिए। Pradosh काल होता है सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का समय। दोस्तों, पहले सुन लेते हैं Pradosh vrat की कथा। क्योंकि यह Pradosh vrat सोमवार के दिन है, इसलिए आज मैं आपको सुनाऊंगी सोम प्रदोष की व्रत कथा। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में एक विधवा ब्राह्मणी अपने पुत्र के साथ रहती थी। वह भिक्षा से जो कुछ भी मिलता उसी से जीवन यापन करते थे। वह रोज अपने पुत्र को लेकर भिक्षा लेने जाती और शाम होने पर वापस लौटती थी। एक दिन जब वह भिक्षा लेकर लौट रही थी तब उसे नदी के किनारे एक सुंदर बालक दिखाई दिया, जो विदर्भ देश का राजकुमार धर्मगुप्त था। शत्रुओं ने उसके पिता को मारकर उसका राज्य हड़प लिया था और उसकी माता की भी अकाल मृत्यु हो गई थी। ब्राह्मणी ने उस बालक को अकेला देखकर उसे अपने साथ घर ले आई और उसे अपने बेटे की तरह पाल पोसकर बड़ा करने लगी। कुछ समय बाद ब्राह्मणी दोनों बालकों के साथ दैवयोग से एक देव मंदिर गई। वहां उनकी भेंट ऋषि शांडिल्य से हुई। ऋषि शांडिल्य ने ब्राह्मणी को बताया कि जो बालक उन्हें मिला है वह विदर्भ देश के राजा का बेटा है, जो युद्ध में मारे गए थे और उनकी माता को ग्राह ने अपना भोजन बना लिया था। ऋषि शांडिल्य ने ब्राह्मणी को Pradosh vrat करने की सलाह दी। ऋषि की आज्ञा से दोनों बालकों ने भी Pradosh vrat करना प्रारंभ कर दिया। एक दिन दोनों बालक वन में घूम रहे थे, तभी उन्हें कुछ गंधर्व कन्याएं नजर आई।
ब्राह्मण बालक तो घर लौट आया, किंतु राजकुमार धर्मगुप्त अंशुमति नाम की गंधर्व कन्या से बात करने लगा। गंधर्व कन्या और राजकुमार एक दूसरे पर मोहित हो गए। कन्या ने विवाह हेतु राजकुमार को अपने पिता से मिलवाने के लिए बुलवाया। दूसरे दिन जब फिर से गंधर्व कन्या से मिलने के लिए वह राजकुमार गया तो गंधर्व कन्या के पिता ने बताया कि वह विदर्भ देश का राजकुमार है। भगवान शिव की आज्ञा से गंधर्वराज ने अपनी पुत्री का विवाह राजकुमार धर्मगुप्त से करवा दिया। इसके बाद राजकुमार धर्मगुप्त ने गंधर्व सेना की सहायता से विदर्भ देश पर फिर से अपना अधिकार प्राप्त कर लिया। यह सब ब्राह्मणी और राजकुमार धर्मगुप्त के Pradosh vrat करने का ही फल था। स्कंद पुराण के अनुसार जो भक्त हर Pradosh vrat के दिन भोलेनाथ की पूजा सच्चे मन से करता है और फिर यह व्रत कथा सुनता है या दूसरों को सुनाता है, उसे अगले सौ जन्मों तक कभी भी दरिद्रता का, कभी भी बीमारियों का या परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता है। भोलेनाथ की जय, माँ पार्वती की जय। दोस्तों, यह थी व्रत कथा। आप जान लेते हैं Pradosh vrat ki Puja vidhi के बारे में। Pradosh vrat के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा की जाती है और सोमवार का दिन भगवान शिव का दिन माना जाता है। सोमवार के दिन अगर यह Pradosh vrat पड़ता है तो इसका महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। इस दिन पूजा करने से, व्रत करने से भोलेनाथ की विशेष कृपा प्राप्त की जा सकती है। जीवन में किसी प्रकार का कोई अभाव नहीं रहता है। इसके साथ ही जो भी आर्थिक परेशानियां हैं जीवन में, वो सब भी दूर हो जाती हैं। इसके साथ ही माना जाता है कि जो लोग अपने विवाह के लिए परेशान हैं, ऐसे में Pradosh vrat करने से और खासकर सोम प्रदोष व्रत करने से मनचाहे जीवन साथी की भी प्राप्ति होती है। इस दिन व्रत रखने वाले लोगों को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करना चाहिए। साफ स्वच्छ हल्के रंग के वस्त्रों का प्रयोग करना चाहिए। गहरे रंग के वस्त्रों का प्रयोग आज की पूजा में ना करें। गहरे रंगों में आप नीले, काले, भूरे इन रंगों का प्रयोग आज की पूजा में बिल्कुल ना करें। इसके साथ ही आज के दिन सबसे पहले आप चाहें तो शिव मंदिर में जाकर पूजा कर सकते हैं या फिर अपने घर पर भी पूजा कर सकते हैं। आज के दिन भगवान भोलेनाथ को शहद अर्पित करना चाहिए। अगर आप शहद अर्पित कर रहे हैं और शिवलिंग पर अगर आप अर्पित कर रहे हैं, तब सबसे पहले शहद की एक धारा आप शिवलिंग पर अर्पित करें। उसके बाद शुद्ध जल से या फिर गंगा जल से अभिषेक करें और ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः मंत्र का यथासंभव जाप करना चाहिए। आप चाहें तो 11 या 21 बार भी जाप कर सकते हैं या 108 बार भी जाप कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र, फूल, फल अर्पित करने के साथ ही उन्हें तिलक करें, धूप दीपक जलाएं।
आपकी जो भी समस्या है या आपकी जो भी मनोकामना है उसके लिए भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करें। फिर आप व्रत की कथा सुने, शिव चालीसा का पाठ आज के दिन आप जरूर करें। इसके साथ ही महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी जरूर करना चाहिए। इसके साथ आप भगवान भोलेनाथ के साथ साथ माँ पार्वती की पूजा करें, उन्हें भी तिलक करें। इसके साथ ही आप आरती करें। आरती करने के बाद आप अपना व्रत प्रारंभ करें। सारा दिन आप निर्जल रहकर व्रत करें तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर आप किसी वजह से ऐसा नहीं कर पाते हैं तब आप दिन में एक समय चाय, दूध या फल ले सकते हैं। शाम की पूजा सबसे विशेष पूजा होती है। आप अगर संभव हो तो दोनों ही समय व्रत की कथा सुने, नहीं तो आपको शाम की पूजा में व्रत की कथा जरूर सुननी चाहिए। शाम के समय Pradosh काल से पहले ही आपको स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने चाहिए, फिर आपको पूजा करनी चाहिए। शाम की पूजा में आपको भोलेनाथ को आज के दिन अखंडित चावल से बनी हुई खीर का भोग लगाना चाहिए। Pradosh vrat की पूजा में अखंडित चावल का प्रयोग बहुत ही शुभ माना जाता है, इसीलिए मैं आपको हर वीडियो में जो भी Pradosh vrat की वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर की है उनमें मैंने अखंडित चावल का प्रयोग आपको जरूर बताया है। इसके साथ ही आज के दिन किसी बैल को हरा चारा खिलाना चाहिए। इसके साथ ही सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कि आपको अपने व्रत के दिन अपने मन को शांत रखना है। जो भी आपकी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए आप अपनी समस्या के निवारण के लिए भोलेनाथ से मन ही मन सारा दिन प्रार्थना करिए। आप देखिएगा कि भोलेनाथ आपकी मनोकामना कितनी जल्दी पूरी करते हैं। शाम की पूजा विधिवत तरीके से करने के बाद आप जो भी भोग आपने लगाया है उसका प्रसाद घर के सभी सदस्यों में बांटें। ध्यान रखना है कि आज के दिन आपके घर में लहसुन प्याज का खाना ना बने। इसके साथ ही सबसे पहले आप प्रसाद को ग्रहण करके ही अपना व्रत खोलें। Pradosh vrat में मीठा भोजन ही किया जाता है। मीठे भोजन में आप खीर या हलवा खा सकते हैं। इसके साथ ही आप कोई भी शेक ले सकते हैं, mango shake, milk shake, banana shake, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। दूध, चाय, कॉफ़ी आप ले सकते हैं। Pradosh काल की पूजा के बाद आपको चंद्र देवता की पूजा भी जरूर करनी चाहिए। चंद्र देवता की पूजा Pradosh काल में बहुत शुभ मानी जाती है। कहा जाता है कि इस दिन चंद्र देवता की पूजा करने से कुंडली में जो भी चंद्र दोष है वो दूर होता है। दोस्तों, बहुत से लोग Pradosh vrat अगले दिन खोलते हैं, यानी कि अगले दिन सुबह पूजा करने के बाद अन्न जल ग्रहण करते हैं। आपने जिस भी तरह का संकल्प लिया है आप उसी के अनुसार अपना Pradosh vrat करें। दोस्तों, बहुत से लोग प्रश्न करते हैं कि क्या हम कोई एक Pradosh कर सकते हैं या हमें कितने Pradosh करने चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए आप जब भी पहली बार Pradosh vrat प्रारंभ करते हैं आपको उसी समय संकल्प लेना होता है कि आप कितनी संख्या में और कौन सा Pradosh vrat करना चाहते हैं, और उसी संकल्प के अनुसार आपको अपना Pradosh vrat करना चाहिए। जब इन व्रतों की संख्या पूरी हो जाए तब आपको उद्यापन जरूर करना चाहिए। अगर संभव हो तो अपने Pradosh vrat के दिन आप कुछ न कुछ दान जरूर करें।
दोस्तों, यह थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में भोलेनाथ की जय जरूर लिखिएगा।